उत्तराखंड के प्राचीन और जाने माने शहर जोशीमठ के धंसने की खबर ने कुछ महीनों पहले हर किसी को हैरान और परेशान किया था। कुछ ऐसा ही अब अमेरिकी शहर न्यूयॉर्क का हाल है। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी यानी कि नासा ने एक रिपोर्ट में कहा कि न्यूयॉर्क शहर धीरे धीरे अपने वज़न के कारण दब रहा है। रिपोर्ट में न्यूयॉर्क के धंसने की वजह मानवीय और प्राकृतिक दोनों बताई गई। नासा की जेट प्रोपल्शन लेबोरेटरी और रटगर्स यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों ने साल 2016 से 2023 के बीच अपनी एक स्टडी में शहर के कई इलाकों की पहचान की जो धंस रहे हैं। इसके लिए इंटरफेरोमेट्रिक सिंथेटिक एपर्चर रडार यानी कि इंसार नामक रिपोर्ट सेंसिंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया। जो रिपोर्ट्स है वो ये कहती है कि न्यूयॉर्क में लॉर्गडिया का रनवे 3.7 मिलीमीटर सालाना की दर से नीचे दब रहा है। दोनों ही इलाके उस जगह पर बने हैं जहाँ पहले लैंडफिल साइट हुआ करती थी। रिपोर्ट में ये भी कहा गया कि समुद्र का जल स्तर बढ़ने के कारण न्यूयॉर्क शहर के डूबने का खतरा बढ़ रहा है। यही नहीं, भविष्य में इस शहर को तूफ़ान और बाढ़ का सामना करना पड़ सकता है। स्टडी में पता यह भी चला है कि शहर के वो इलाके धंस रहे हैं जहाँ अतीत में पृथ्वी की सतह से जुड़े बदलाव हुए। वहाँ बिल्डिंग के बनने से ज़मीन पर दबाव बढ़ गया है। शहर के इलाकों के धंसने की बजाय हिमयुग की हज़ारों साल की प्राकृतिक प्रक्रियाओं को भी माना गया है। न्यूयॉर्क शहर को लेकर कहा जाता है कि यह बर्फ़ की चादर के बाहर उठी हुई ज़मीन पर है। स्टडी में कहा गया है कि शहर का महानगरीय इलाका हर साल लगभग 1.6 मिलीमीटर नीचे की तरफ़ धंस रहा है। और दिलचस्प बात यह है कि स्टडी में कुछ ऐसे इलाकों का भी पता चला जो धंसने की बजाय ऊपर भी उठ रहे हैं। इसमें पूरब का विलियम्सबर्ग, ब्रुकलिन, ब्रूडसाइड और क्वींस है। ये चार शहर ऐसे हैं जो कि अपनी जगह से ऊपर की तरफ़ उठ रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है, इसका भी पता अभी लगाया जा रहा है।